How to use Facebook app for beginners. आज की वीडियो में यहाँ पर मैं यही बताऊँगा कि आप अपने Facebook के ऐप्स को किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। वेल, ये जो टॉपिक है ये कोई नया टॉपिक नहीं है, बट एक तरीके से इम्पॉर्टेंट टॉपिक है स्पेशली फॉर बिगिनर्स, because जो भी बिगिनर्स होते हैं जो first time social media account पे अपना अकाउंट क्रिएट कर रहे हैं एज ए बिगिनर Facebook पर, तो उन्हें स्टार्टिंग टाइम में प्रॉब्लम होता है कि इस Facebook के ऐप्स को एक तरीके से किस तरीके से यूज़ करना है अपने privacy, safety and security basis पे। तो यहाँ पे मैं आपको नॉर्मली ये नहीं बताऊँगा कि आप चैट किस तरीके से कर सकते हैं, फ्रेंड रिक्वेस्ट किस तरीके से सेंड कर सकते हैं, ये सब नॉर्मल सा प्रोसेस है। मैं आपको वो बताऊँगा जो एक तरीके से आपके सेफ्टी और आपके सिक्योरिटी बेसिस पे बहुत ही ज़्यादा काम आएगा। तो यहाँ पर आपको ये जो बेसिक बेसिक चीज़ें मैं आपको नहीं बताऊंगा। तो नॉर्मल सी बात है कि सबसे पहले आपको अपने Facebook अकाउंट पे सिक्योरिटी किस तरीके से यूज़ अप्लाई करना है जब भी आप अपने Facebook के ऐप को, Facebook को आप यूज़ करें। तो इसके लिए आपको डायरेक्टली जाना है अपने थ्री डॉट सेक्शंस में और यहाँ पर आपको जाना है सेटिंग एंड प्राइवेसी ऑप्शंस में। Then click on the setting option और यहाँ पर आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी अलग-अलग टाइप की। तो अगर आपको पर्सनल इन्फॉर्मेशन अगर आपको अपडेट करनी, जैसे कि आपकी पारी पूरी की पूरी बायो अपडेट करनी है, आप क्या काम करते हो, आप कहाँ पर रहते हो, आपका फ़ोन नंबर, आपका मोबाइल नंबर, तो ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे पर्सनल इन्फॉर्मेशन वाले ऑप्शन में जाना है और यहाँ पर आपको सारी डिटेल एक तरीके से ऐड कर देनी है। अपना कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन, अपने आइडेंटिटी इन्फॉर्मेशन, आपके मैसेज अकाउंट, मैनेज अकाउंट यानी कि अकाउंट के रिलेटेड इन्फॉर्मेशन, ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आती है सिक्योरिटी वाले ऑप्शन, यानी कि जब भी आप Facebook यूज़ करें तो सीधी सी बात है आपको अपनी सेफ्टी एंड सिक्योरिटी का भी ध्यान रखना है। तो अगर आप कुछ सिक्योरिटी सेटिंग्स अप्लाई करना चाहते हैं अपने Facebook पे तो आपको डायरेक्टली सिक्योरिटी वाले ऑप्शन पर विजिट करना है और यहाँ पर आपको वो सारी की सारी एक इंपॉर्टेंट सेटिंग्स मिल जाएगी जो आप यहाँ पर इजीली अप्लाई कर सकते हैं। और इसके अलावा यहाँ पर आप जब डाउन साइड में आएंगे प्राइवेसी सेटिंग्स में, तो यहाँ पर आपको वो सारी की सारी इन्फॉर्मेशन है जो आप एक तरीके से हाइड करके रख सकते हैं अपने Facebook के प्रोफाइल पर। तो फर्स्ट नंबर पर आता है who can see your future post, यानी कि अगर आप इसमें इस फीचर का मतलब है कि आप जब भी कोई Facebook पर पोस्ट अप्लाई करें तो वो कौन देख सकता है, पब्लिक देख सकती है, फ्रेंड देख सकती है, तो सारे के सारे देख सकते हैं। तो यहाँ पर आप ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं कि आपको किसे सेट करना है, आप अपने फ्रेंड के साथ में शेयर करना चाहते हैं या पब्लिकली शेयर करना चाहते हैं। तो इसके अलावा यहाँ पे आपको डाउन साइड में ऑप्शन मिलता है who can see the people pages and listed that you follow, यानी कि जब भी आप, अ, यानी कि जब भी आप कुछ पेजेस आप Facebook पर अपडेट करेंगे, यानी कि जब भी आप कोई पोस्ट अपडेट करेंगे Facebook पर, तो सो वो सारे सारी चीज़ें कौन देख सकता है। तो यहाँ पर आपको ऑप्शन है, तो बेटर है कि आप इसको ओनली मी वाले ऑप्शन पर ही सेट रखें। अगर आप नहीं चाहते कि आपकी प्राइवेसी कोई और देखे, आपकी पोस्ट, आपकी फ़ोटोज़ कोई और देखे, तो बेटर है कि आप इसको ओनली मी वाले पे सेट करें, जिससे कि कोई भी अननोन पर्सन आपकी डिटेल्स को नहीं देख पाएगा। अब उसके बाद who can send your friend request, तो ये बाय डिफिकली एक तरीके से यूज़ करते हुए आपको ध्यान रखना है, specially for girls and womens के लिए। अगर आप नहीं चाहते कि आपको कोई भी अननोन पर्सन आपको फ्रेंड रिक्वेस्ट सेंड करे Facebook यूज़ करते वक्त, तो मेक श्योर कि आप यहाँ पर इसे फ्रेंड्स ऑफ फ्रेंड्स ऑप्शन पर ही सेट रखें। ये डिफ़ॉल्ट बेसिस एवरी वन पे सेट होगा, तो मेक श्योर कि आप इसको फ्रेंड्स ऑफ फ्रेंड्स पे सेट रखें, जिससे कि अननोन पर्सन आपको फ्रेंड रिक्वेस्ट नहीं सेंड कर पाएंगे। अब उसके बाद यहाँ पर है who can look up your email address and your follow और अपना मोबाइल नंबर। अगर जब भी आप Facebook यूज़ करें स्पेशली फॉर BEGINNERS, तो आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आपको सोशल मीडिया अकाउंट पर अपना फ़ोटो यानी कि अपना जो मोबाइल नंबर और अपना ईमेल आईडी बिल्कुल भी शो नहीं रखना है, बिकॉज़ इससे कोई भी आपके अकाउंट का मिसयूज कर सकता है। तो मेक श्योर कि आप अपना ईमेल आईडी अगर आपने Facebook पर प्रोवाइड किया है यूज़ करते वक्त, तो उस ईमेल आईडी को आपको प्राइवेट कर देना है इस ओनली मी वाले ऑप्शन पर क्लिक करके। उसके बाद अगर आपने अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे ऐड किया है तो इसको भी आपको यहाँ पर पूरी तरीके से हाइड कर देना है इस ओनली मी वाले ऑप्शन पर सेट करके, जिससे कि कोई भी अननोन पर्सन आपके ईमेल आईडी और आपके मोबाइल के साथ मिसयूज नहीं कर पाएगा। तो ये चीज़ें आपको Facebook यूज़ करते वक्त ध्यान रखना है, स्पेशली फॉर BEGINNERS के लिए। अब दूसरी चीज़ें आती है अब कि आप यहाँ पर अगर और भी ज़्यादा आप Facebook को यूज़ करते वक्त अपने अकाउंट को और भी ज़्यादा सिक्योर रखना चाहते हैं कि यहाँ पे यहाँ पे एक सेकंड मेथड अप्लाई कर सकते हैं प्रोफाइल लॉकिंग का। तो Facebook में आपको एक ऑप्शन मिल जाता है प्रोफाइल लॉकिंग। तो Facebook यूज़ करते वक्त आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आप अपने Facebook के प्रोफाइल को लॉक कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको लॉक करने के लिए डायरेक्टली इस वाले ऑप्शन क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको मेंशन किया गया है कि लॉक योर प्रोफाइल, तो इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। देन इसके बाद आपका जो Facebook का प्रोफाइल है वो यहाँ पर लॉक हो जाएगा। तो Facebook यूज़ करते हुए आपको ध्यान रखना है और इस फीचर को आपको ज़रूर अप्लाई करना है एज ए बिगिनर, बिकॉज अगर आपका Facebook प्रोफाइल लॉक रहेगा तो कोई भी अननोन यूज़र आपके अकाउंट में आके ज़्यादा मिसयूज नहीं कर पाएगा। उसके अलावा थर्ड है जो आपको एक और चीज़ का ध्यान रखना है जो आप Facebook यूज़ करते वक्त अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको हैबिट है लेट नाइट तक चैटिंग करने की, तो ऐसे में आप Facebook में डार्क मोड के फीचर को भी अप्लाई कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको डायरेक्टली जाना है स्क्रॉल डाउन में सेटिंग सेटिंग और प्राइवेसी ऑप्शंस में, एज यू कैन सी, और यहाँ पर आपको सेटिंग ऑप्शन पर विजिट करना है।
सेटिंग ऑप्शन में आने के बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा डार्क मोड का, as you can see that. तो यहाँ से आप डार्क मोड के फीचर को भी इनेबल कर सकते हैं। तो आपके Facebook में ऐप में डार्क मोड का फीचर इनेबल हो जाएगा। तो ये फीचर आपको तभी काम आएगा अगर आपको लेट नाइट तक Facebook पर चैटिंग करने की हैबिट है। तो आपको पता है कि मोबाइल की जो ब्राइट लाइट है वो आँखों को डैमेज कर देती है। तो ऐसे में अगर आप डार्क मोड का फीचर इनेबल रखेंगे तो इससे आपके आँखों में बिल्कुल भी पेन नहीं होगा और आपको चैट करने का जो एक्सपीरियंस है वो और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो गाइस ये एक तरीके से बहुत ही इंपॉर्टेंट है Facebook यूज़ करते वक्त, specially for beginners. I hope you like this information. Thanks for watching.